प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लोकप्रिय रेडियो शो मन की बात ने रविवार 30 अप्रैल को 100 एपिसोड पूरे कर लिए हैं। इस मौके पर उन्होंने कहा कि ये कार्यक्रम एक जन आंदोलन बन गया है। PM Modi ने इसके बाद हरियाणा के सुनील जागलान का जिक्र किया और सेल्फी विद डॉटर अभियान की सफलता को याद किया। उन्होंने सुनील जागलान की तारीफ करते हुए कहा कि मेरे मन में इनका काफी प्रभाव है, क्योंकि हरियाणा में जेंडर रेशो पर काफी चर्चा होती थी और मैंने भी हरियाणा से ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत की थी। PM Modi ने सुनील जागलान की सेल्फी विद डॉटर कैंपेन की तारीफ की। उन्होंने कहा कि मैंने जब ये कैंपेन देखा तो मुझे बेहद खुशी हुई। मैंने उनसे सीखा और इसे मन की बात में शामिल किया। देखते ही देखते सेल्फी विद डॉटर कैंपेन एक ग्लोबल कैंपेन में तब्दील हो गया। ऐसे कई प्रयासों का नतीजा है कि आज हरियाणा में जेंडर रेशो में सुधार हुआ है। चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्या है सेल्फी विद डॉटर कैंपेन। इस कैंपेन के तहत सुनील जागलान ने लोगों से बेटियों के साथ फोटो खिंचवाने को कहा। इसके बाद उन्हें सोशल मीडिया पर अपलोड करने को कहा। लोगों को उनका ये आइडिया काफी पसंद आया। सुनील ने बाद में इस कैंपेन के लिए एक वेबसाइट भी बनाया, जहां लोग अपनी बेटी के साथ सेल्फी शेयर कर सकते हैं। आज इस अभियान को आठ साल हो चुके हैं और दुनिया के विभिन्न हिस्सों से इसके समर्थक हैं और अब उनका ये कैंपेन दुनिया के अस्सी देशों तक फैल गया है। कौन है सुनील जागलान, ये भी आपको बता देते हैं। सुनील जागलान की बात करें तो हरियाणा के जींद जिले के बीबीपुर गांव के सरपंच रह चुके हैं। वो साल 2010 में सरपंच चुने गए थे। उन्होंने इस दौरान गांव में कई विकास कार्यक्रम कराए। उन्होंने टेड टॉक्स में बताया कि उनके जीवन में एक परिवर्तन आया था। दरअसल साल जनवरी 2012 में सुनील की वाइफ गर्भवती थी और उनसे नर्स ने धीमी आवाज में कहा कि लड़की हुई है। मैं खुश था, लेकिन नर्स दुखी नजर आ रही थी। जब मैंने गांव में मिठाई बांटी तो लोगों को लगा कि मेरे घर में बेटा पैदा हुआ है। इस घटना के बाद मेरे गांव का जेंडर रेशो मैंने देखा तो वो बहुत कम था। इसके बाद मैंने इस पर काम करना शुरू किया। साल 2012 में उनकी पहल पर लाडो पंचायत का आयोजन किया गया था। इसे खाप पंचायत में कई महिलाओं ने हिस्सा लिया था और कन्या भ्रूण हत्या के खिलाफ आवाज उठाई थी। जागलान के घर के बाहर उनकी बड़ी बेटी नंदनी के नाम की नेम प्लेट लगी हुई है।